आप सब करते हूं निदी कीचल लाइश्टार चैनल पर दोस्तों उमीद करती हूं आपके पढ़िवार वाले सारे सुरक्षित होंगे आज इस वीडियो में मैं बहुत ही बहतरीन रेमेडी आपके साथ शेयर करने जारी हूं दोस्तों इस रेमेडी को जस्त अभी मैं लगा के और गौश करके आई हूं मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है इसलिए मैं सुची की क्यों ना इस रेमेडी को आप सभी के साथ शेयर करूँ दोस्तों यह आपके सफीर बालों को जर से काला नहीं बनाएगा आपके बालों के घ्रोध को प्रोमोट करने का जो ज़रने की समस्या है उसे धीरी धीर स्टॉप कर देगा बहुत ही कारगार है यह रेमेडी तो चली देख लेते हैं इसे बनाना कैसे और दोस्तों एक बात मैं आपको और बताना चाहूंगी इस रेमेडी में कोई भी ऐसा इंग्रेडियंट इस्तमाल नहीं किया गया है जो आपके बालों को नुकसान पहुचाएगा कोई भी chemical इसमें नहीं इस्तेमाल किया गया है और दोस्तों मैं आपको ये भी बता दू कि अगर आप chemical वाली hair dye इस्तेमाल करते तो आज ही इसे बंद कर दे क्योंकि वह बहुत जादा नुक्सान पहुचाती है आपके बालों को पहुचाती है आपके बालों को रफ एंड ड्र आपके आएगी और साथ ही साथ जैसा कि मैं आपको बताई हूं कि बाल में बालों को सफेज से काला बनाए और अपने बालों की ग्रोथ पर ध्यान दें जी हां दोस्तों चलिए देख लेते हैं उसे पहले चोटी से रीक्विस्स है अगर चैनल पर पहली बार आए ना तो प तो सबसे पहले तो आप देख लिए मेरे बाल जो है वो बहुत जादा सफेद हो गए थे और बिल्कुल यह बलाक में चेंज हो गया है क्योंकि इस रेमेडी को मैं आपको बता तू मैं 15 देश से इस्तेमाल कर रही हूं मुझे बहुत अचा रिजल्ट मिला आज मैं इसे इस मेरे दिल को खुश कर दिया है यह मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूं तो चलिए देख लिए इस रेमेडी को बनाना कैसे लेट्स गो स्टार्ट इसे बनाने के आपको एक क्लीन बाल ले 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 यहां पे लोही का बरतन हमें नहीं चाहिए सबसे पहले सकते हैं litrel एक आपको आयो रही किर आपको पावड़र यह चाहिटामांसी पावडर हैं अपने वीडियो में हुआ घामांसी फेल्ट शेयर कर चुकिई हो जटामांसी भावड़र के रही ह४ा करों बोह sociaux वीडियो के रहा है और हम प्लाइक करते दिखा हूं यह हूं तो एक चमच इतना आपको ले लेना है जटामांची पाउडर दोस्तों यह एक ऐसा जड़ी पूटी है जो की सदियों से चला आ रहा है सफेद बालों को काला बनाने के लिए तो इसे जरूर एड़ान कीजिएगा यहां पे एक चमच ले ली हूं मैं अभ यहां पे लेने वाल पाउडर भी मना सकते हैं यह तो आप मेरी तरह इस तरह आप बाई भी कर सकते हैं ऑनलाइन एजली अवलेबल है आपको मिल जाएगा यहां पे मैं काला कत्था नहीं आड़ कर रही हूं यहां पे ब्राउन कत्था अड़ कर रही हूं यह मार्केट में आपको इसली अपना फेवरेट रेगुलर शैम्पू जी हां दोस्तो जो भी आप शैम्पू इसतमाल करते हैं अपने बालों को वाश करने के लिए बस वही यहां पे एड़न करना है आपको एक चमच इतना दोस्तों जब भी आप शैम्पू अपलाई करें ना तो आपको मैं बता रही कर दूंगी दोस्तों यह जो पेस्ट है ना इसे आपको नहाने के पहले 1-5 घंटे पहले अपने बालों पर अप्लाइ कर लेनाए उसके एक घंटे के बाद आपको नॉर्मल पानी से अपने बालों को वॉश कर लेना है बहुत जादा सफेद वाल है न तो हफते में 3 बार इसे से हफते में तो बहुत जादा अच्छा रहेगा आपके बालों के लिए आपको एक से दो बार में ही फर्क दिखने लगेगा अपने बाल में ये दिखिए इस तरह से स्मूध पेस्ट बनके रेडी हो जाती है बस इसे बना के आप रख भी सकते हैं हफते भर के लिए स्टोर भ गी होगी thank you have a nice day